सब सच बताता कुछ न चुपाता आयना, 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 आइना नमश्कार यह कहानी जो हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसे परिवार की है जिसने अप्पी पूरी जायदाद, संपत्ती नागलाइंड के सहुकारों के हाथ खो दी और अब वो वही संपत्ती रुप्या रुप्या वापस जीत रहे है ये कहानी सत्य घटना पर आधारित है लेकिन किनी सामाजिक कारणों से ये परिवार अपना असली परिचन नहीं बताना चाहता कहानी उन्ही की है और उन्ही की शब्दों में है वो परिवार नागलाइंड के उस गाउं में रहता है मैं आज सबजी लेने गई थी तो उसने दाम बहुत बढ़ा दिये कह रहा था कि उसे और भी पैसे चाहिए तुम आज कहां गई थी आज मैं मंगल दास की दुकान पर गए थी उसने क्या कहा वह कह रहा था कि पैसे तो बाकी सारे पैसे आ गये हैं अगर अगले दो महीने में उसकी जो बाकी 35,000 रुपए हैं हम उसको दे दे तो गांगों का घर हमें वापस मिल जाएगा तो 35,000 रुपए इतनी सारे पैसे हम कहां से लाएंगे और वो भी दो महिने में अजो मेरी दुकान गेवी रखे तो ना ना और उधार नहीं लेना इतनी मुश्किल से तो हम साहुकार के चंगुल से निकले हैं अब मुझे और उधार नहीं लेना तो फिर इतना धेर सारा पैसा कहां से लाएंगे कुछ सो वो जंगल से लकड़ी कटवाते और अपनी फैक्टरी में लाते थे, सौ मिल में लकड़ी तराश कर वो बेचते थे, उनकी ट्रकें, नागा लाइंड, आसाम और कोलकत्ता तक लकड़ी पहुंचाती थी, जैसे जैसे वैजोखामों का धंदा बढ़ता गया, उनको सरकार से मिलने लगे, उनके धंदे में कागजे कारवाई बढ़ने लगी, मुश्किल ये थी, कि वैजोखामों को पढ़ने लिखने में कठनाई होती थी, हाँ, हाँ, बोलिए, मैं कली आपका माल भेज दूँगा, दो ट्रक, जी, और आपका बिल, कहां भेजू, बीमापूर या ग वो जब दिल चाहे आप दे दीजिएगा, एक लाग कही तो सवाल है, मैं आते जाते आपसे ले लूँगा, ने दिल्ली से जैसे ही मेरी पेमेंट सेंक्शन हो जाएगी, कामों जी, आपको पैसर मिल जाएंगे, ठीक है, मैं लकडिकल ही रवाना कर दूँगा, आप जिनता ना करें, ठीक है मंगलदाज जी, नमस्ते, क्या है वेता, शाहब ये न्यूजपेपर आपने पढ़ा, हाँ, हेडलाइन तो पढ़ ली, बाकी घर जाकर पढ़ लूँगा, क्यों, क्या बात है, अतेले, आप आगए, आप आगए, आगलियो की चित्थी आई है, प्रिया अप्पो और अज्जो, एक खुश्खबरी, मुझे इस साल की सर्वस्रेष्ठ स्टूडेंट चुना गया है, मैं बहुत खुश हूँ, मार्था मैडम ने कहा है कि साल स्कूल से वो हमें से कुछ बच्चों के बच्चों को कलकत्ता ले जाएंगी, बहाँ पर इंटर स्कूल डिबेट है, नवेंबर में, मुझे और चार बच्चों को नागलान स्टेट की तरफ से कलकत्ता भेजना चाहते हैं, मैडम कह रहे थी कि आपकी इजाज़त चाहिए, स्कूल से आपको चिठी भेजी जाएगी, पर मैंने पहले ही भेजती है, अप्पू, प्लीज मना मत करना, हमारा स्कूल ही पूरी देख धाल करेगा, पर कलकत्ता आने जाने के लिए पांसो रुपए देने हूँगे, अप्पूपली मना मत करना, आपकी एवेल्यू, हाँ, घर में सबको प्यार भीजाए, एवेल्यू कलकत्ता जाएगी, मेरा तो मन नहीं मानता, देखो, भगवान का शुकर मानो, हमारे दोनों बच्चे बड़े जिम्मेदार है, और हार है, सिर्फ एक तुम ही हो, जो रोती रहती हो, नहीं, लेकिन वो लड़की है, मुझे लड़का और लड़की में, कोई फर्क मेसूच नहीं होता, हतेले, मुझे लगता है, फिर से स्कूल जाना पड़ेगा, इस उमर में, देखो, हमारा आख को बीए में पढ़ रहा है, और एवेल्यू, दो-चार साल में रस्मी पास कतके कॉलेज चली जाए, दोनों बच्चे पढ़ लेंगे, और हम दोनों, बुढ़ा बुढ़ी अनपढ रह जाएंगे, आज तुम्हें पढ़ाएं लिखाई कहां से याद आ गई, अब क्या बताओ, मेरे आफिस में वो वैता है न, आज उसने अख़वार में ख़वर पढ़ी, कि सरकार फुजाजसों के लिए सड़क बना रही है, तो उसमें नया क्या है, सरकार तो रोजी सड़क बनाती है, तुम तो जानती हो, मुझे पढ़ने में मुश्किल होती है, और ये ख़वर मैंने नहीं पढ़ी, अगर वैता ने नहीं पढ़ी होती, तो इधन्दा दूसरे किसी के हाथ में चला जाता, तुम क्या कह रहे हो, मुझे समझ में नहीं आया, देखो, सरकार सड़क बना रही है, तो जगा साफ करनी होगी, जगा साफ करना, यानि लकडी काटना, अगर वैता ने ये ख़वर नहीं पढ़ी होती, तो इधन्दा लकडी काटनी का काम दूसरे किसी के हाथ में चला जात जब अखो पढ़ लिख लेगा, तो आपके काम में हाथ बटाएगा, देखो, वो आगे पढ़ना चाहता है, उसे पढ़ने दो, और उसका कॉलिज तो कोहिमा में होगा, दो चार साल वो हमारी मदद नहीं कर पाएगा, तो एक काम करते हैं, एवल्यू को घर बुला लेते है नहीं नहीं, वो स्कूल में पढ़ती है, और उसके लिए हम लोगों को तो कोई खर्चा नहीं है, वो तो स्कूलरशिप में पढ़ती है इतना पढ़ा कर क्या करोगे, कौन सी सरकारी नौकरी मिलने वाली है उसे वो तो उसकी बात है, अगर मुझे दूसरों के सामने बेवस होना अच्छा नहीं रगता कितनी बार सरकारी कागज भरने पढ़ते हैं, और मुझे लोगों से पूछ पूछ कर भरना पढ़ता है अगर कुछ गलत लिख दिया तो वैजो का डर सही निकला, उन्होंने कॉंट्रेक्ट तो लिया, लेकिन टेंडर का फॉर्म भरने में एक छोटी सी गलती के कारण उनके धंदे में नुकसान पहुँच गया और वैजो को मंगलदास से पैसे उधार लेने पड़े खामोजी जब मैंने सुना कि आपने इतने कम भाव में कॉंट्रेक्ट लिया है, मैं तो हैरानी रह गया आपने इतने कम पैसो में कैसे मान लिया टेंडर भरने में मेरे आदमी ने खलती कर दी और तो आपने टेंडर का फॉर्म चेक नहीं किया था क्या खामोजी तभी तो लोग कहते हैं कि नागा को धंदा करना नहीं आता तो क्या आप उधार नहीं देखिए आप मेरी बात का बुरा नमाने मैंने कब कहा कि मैं आपको उधार नहीं दूगा नहीं मंगलदास जी, मुझे लगा कि आप नहीं, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, आपने मुझे पर हमेशा विश्वास किया है मैंने सुना है कि लीमा पानी के पास कुछ कटाई का कॉंट्रेक्ट दिया जा रहा है आप कुछ जानते हैं आप देखिए, मेरी वहाँ पहचान है, तो मैं पूछ कर कल आपको फोन नमबर दे दूँगा और देखिए, इसमें कहीं मेरा नाम नहीं आना चाहिए बस, आप इतना कर दीजिएगा तो बहुत महरवानी होगी नहीं, अज सारा घाटा मिठ जाएगा नहीं, आप चिंता छोड़ दीजिए, चलिए, नमस्ते वेजुखामों है? जी, नहीं, वो तो बाहर गए हैं जी, मैं मंगल दास बोल रहा हूँ देखिए, मुझे आचानक राजस्थान जाना पड़ रहा है क्योंकि मेरी माँ की तबियत बहुत खराब है तो वेजुखामों कहिए कि उनके पैसे मैंने अपने आदमी के पास रखे हुए राम मगन के पास आप उन्हें जरा बता दीजी जी, अच्छा जी, आप ये नाम और नमबर लिख लेंगे लिखलू? जी, लेकिन मैं तो मैंने वेजुख को कहा था कि मैं नाम और नमबर दे दूँगा जी, कहिए? जी, ये नमबर लीमा पानी के पास नाचो का है और नमबर है जीरो, तीन, छे, दो, पांच, चार, चार, आठ, दो, छे चार, चार, आठ, दो, छे नाम है नेलो हाले मेती जी, मैं वेजो को आपको फोन करने को कहूँ वेजो को कहिए कि कल काम जरूर हो जाना चाहिए अगर कल दोपेर बारा बज़े तक फोन नहीं किया तो फिर काम किसी और को मिल जाएगा जी, आपने नमबर क्या कहा? फिर से लिख लीजिया जीरो, तीन, छे, दो, पांच, चार, चार, आठ, दो, छे 0, 3, 6, 2, 5, 4, 4, 8, 2, 6 जी नमस्ते नमस्ते 0, 3, 6, 2, 5, 4, 4, 8, 2, 6 0, 3, 6, 8, 2, 4, 4, 6, 2, 8 0, 3, 6, 8, 2, 4, 4, 6, 2, 8 0, 3, 6, 8, 2, 4, 4, 2, 6, 8 0, 3, 6, 8, 2, 4, 4, 6, 2, 8 यह क्या है? क्या लिखवा रही हो? नमबर सेट मंगलदास ने दिया है मंगलदास ते कुछ नाम बताया है क्या? हाँ, कोई हाले मेती का नमबर है उन्होंने कहा है कि बारा बज़े के पहले फोन कर लीजेगा नहीं तो काम हाथ से चला जाएगा हलो? यह हाले मेती का नमबर है? नहीं नहीं? यह हाले मेती का नमबर है? जी नहीं आपको किस से बात करना है? हाले मेती से, वो लिमा पानी में है वो आपने लिमा पानी नहीं हाफ लॉंग नमबर लगाया है अतेले अतेले जी यह नमबर गलत है क्या? नमबर गलत है? 0-3-6-8-2-4-4-6-2-8 यह लिमा पानी का नमबर नहीं है, यह हाफ लॉंग का नमबर है यह गलत है, नमबर गलत है पर मंगल दास ने मुझे यहीं नमबर दिया था और यह नमबर लिमा पानी का नहीं था, लिमा पानी के पास ही किसी जगे का था शायद मुझे याद करने में कोई गलती होई होगी मंगल दास ने कौन से जगा कही थी, कुछ याद है तुमें? नहीं, मैं तो सिर्फ आदमी का नम और नमबर याद कर रही थी अब ऐसा ही नमबर लगा कर देख लो ना ऐसे नमबर का मतलब क्या है, कौन लगा रहा हूँ, लीमा पानी नागलेंड में जा रहा है आप लोगा सामने जिरो तीन छे तक तो ठीक है, वो तो नागलेंड का है, बाकी पर तुमने ठीक से लिखा क्यों नहीं? मुझे लिखना नहीं आता बस और तब से तुम्हारे आपो टूट से गए और मंगल दास? उसका तो कर्स बढ़ता चला जा रहा है, तुम्हारे आपो ने बीस हजार रुपे उधार पर लिये हैं और वो भी हर महीने सौ रुपे पे छे रुपे ब्याज अब तो ब्याज चुकाने के लिए भी पैसे उधार लेने पड़ रहे हैं आप चिंता मत कीजिए, मैं कॉलेज छोड़के अपो के धंधा में मदद करूँगा हवरदार जो तुमने कॉलेज छोड़ा, तुम पढ़ हो, मैं कुछ और कर लूँगा मगर मंगलदास की बात तो सही निकली, वो हमेशा कहता था कि नागा लोग धंदा नहीं कर सकते, इसलिए तो कलकत्ता से, राजस्थान से, पंजाब से, लोग आकि सालों साल धंदा करते हैं, कि इतने नागा मिलते हैं, जो सक्ष्ट में बड़ा धंदा करते हैं, तुम इत नौकरे ढूम रो, क्यों आपो, क्या हम लोग बुद्धू हैं, हमारी हाथ में हुनर नहीं है, क्या हम लोग आलसी हैं, नहीं, धंदा, उसके दाओं पेच, हमें नहीं आते हैं, तो सीख लेंगे, कौन सीखेगा, क्यों, मैं हूँ, अखो है, अरे, हम सीख लेंगे, नहीं ये तुहारे पढ़ाई के दिन है, तुम पढ़ो, अखो पढ़कर क्या करेगा, नौकरी, नौकरी है कहां, हर सरकारी पोस्ट के पीछे सो उम्मीदवार खड़े हैं, और अपनी जान पहचान कहां है, अपो, मुझे वापस आकर अपने साथ काम करने दीजे, तुम पढ़ो करोगे, मेरी कसम खाओ, कि तुम एमे खतम करोगे, अपो, मैं, मेरी कसम खाओ, बेटा, जब तुम्हारे अपो इतना कह रहे हैं, तो बात उनकी मान जाओ, कसम खा लो, कि तुम एमे तक पढ़ोगे, अपो, मैं कसम खाकर कहता हूँ, कि मैं एमे तक पढ़ूँगा, उस दिन के बाद, वैजो कभी अपने दफ्तर ही नहीं गए, अखो, पोहिमा तो वापस गया, और इधर उधर काम करके, अपने कॉलेज की फीज भरने लगा, एवल्यू स्कूल वापस गई, और एक टीचर के घर में रहने लगी, और एक दिन, वैजो इस दुनिया से चल बसे, और अतिले के सर पे संकट का पहाद तूट पड़ा, जी, घर में कोई है, जी, नमस्ते, नमस्ते, आँ, मैं मंगल्दास, फोन पे हमारी अक्सर बाते होती रही है, पर मिले पहली बार, ओ, आप मंगल्दास हैं, जी, बैठिये, बैठिये, जी, शुक्रिया, जी, मुझे वेजो के गुजर जाने की खबर मिली, बहुत दूरा हुआ, आप किस काम के लिए आए है, जी, देखिये, बुरा मत मानिये, ऐसे मोके पे बात करना अच्छा तो नहीं लगता, पर वेजो ने मुझे कुछ पैसे देने का वादा किया था, अखो, अखो, ये मंगल्दास जी आए है, पैसे लेने, हाँ जी, अपको ने कहा था आपको 30,000 रुपए देने हैं, अभी तो हमारे पास 20,000 रुपए हैं, 10,000 खर्च हो गए हैं, देखिये, बात ये है, कि वेजो ने मुझे कुछ जमीन के कागजात दिये थे, और अभी आपके पास पैसे तो है नहीं, कि आप मुझे पैसे देकर वो जमीन सुड़ वाले, और मैं नागा नहीं हूँ, तो आपकी खेती या जमीन भी नहीं ले सकता हूँ, और मेरा सारा बेनामी काम बीरी समाल रहा है, तो आगे से आप बीरी से ही बात कर ले, क्योंकि अभी आपको मुझे दो लाख रुपिये देने बागी है, मैंने तो पहले ही वैजो को कहा था, कि नागा लोगों को धंदा करना आता ही नहीं, अब सेट मंगल दास वही दौरा रहे थे, जो पीडी दर पीडी लोग कहते आ रहे हैं, कि नागा को धंदा करना ही नहीं आता, जहां वैजो खामों का धंदा ठप हो गया, वहां करजा देने वालों ने बेचारी अतिले का जीना मुश्किल कर दिया, और एक दिन वो लोग बिना किसी को बताए, चुप चाप कोहिमा चले गए, देखो अजओ, मैंने ये कमरा हमारे लिए लिया है, ये कमरा, अब क्या करें, गाओं में तो वापस नहीं जा सकते, उस दिन मंगल दास ने कहा था, कि हमें उन्हें दो लाक रुपए देने बाकी हैं, लेकिन हमारी याए खेट तो है, उसको हम बेच कर पैसे वापस कर सकते हैं ना, फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, मैं खेटी कर लूँगी, अकेले, अजूर, मैं पढ़ाए छोड़ दूँ, नहीं बेटा, तू पढ़ा ही नहीं छोड़ेगा, बेचारी आवल्यू तो स्कूल छोड़कर चलिया ही, पर तू पढ़ेगा, तूने अप्पू को वचन दिया है, समझे, मेरा तो खून खोलता है, जट से ये मंगलदास ने कहा है न, कि नागा को ध्रदा करना नहीं आता, बस सरकारी नौकरी करो और खाओ, मुझे तो रह रहकर याद आता है, कि मंगलदास का दिया हुआ नंबर अगर मैं लिख पाती, तो शाय तुम्हारे आपू आज भी यहाँ होते हैं। अजो, अजो, ये सिस्टर मारता है जो इसके साथ में रहती थी। एवेल्यू, मुझे कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ कर देना। गलती? हाँ, गलती। तुमने तो मुझसे कहा था कि तुम कोहिमा दो दीन करे जा रही हो। तुम स्कूल में खुश नहीं थी गया। मैं स्कूल में बहुत खुश थी। इसलिए मैंने सोचा कि मुझसे कोई गलती हो गई हो गी। अगर मुझसे अंजाने में कोई गलती हो गई हो तो… नहीं सिस्टर। तुम्हें पता है एवेल्यू, हम सब के बहुत अर्मान थे कि तुम आगे बढ़ो, कुछ बन कर देखाओ। लेकिन तुम तो अपने हातों से अपना गला घोट रही हो। एवेल्यू, तुम्हें आगे बढ़कर कुछ बनना नहीं है क्या। एवेल्यू, तुम्हें मेरी कसम। एवेल्यू, एवेल्यू। सिस्टर। इसे रोकिये मत। इसको जानी दीजे। इसने अपने परिवार के लिए, अपने आपों के लिए, अपनी पूरी तमनाओं का गला घोट दिया है। इस पर और दबाव मत डालिये। एवेल्यू तनी होनहर है कि जब वो स्कूल छोड़के चले आई तो, हम सब को बहुत बुरा लगा। उससे ज्यादा बुरा मुझे और मेरे बेटे को लगा। पर क्या करूं सिस्टर, मजबूरी कुछ ऐसी है। एवेल्यू ने अपने परिवार के लिए अपनी जिन्दगी का अरोख ही बदल लिया। आपको तो नाज होना चाहिए अपनी बेटी पर। सब सच बताता कुछ न चुपाता। अजो, यह क्या है। क्या दिखता है तुझे। इस उमर में। कल सुसे मार्था ने जो बात की थी न, वो सही थी। कौन सी बात। उन्होंने कहा कि तुमने अपने परिवार के लिए अपनी जिन्दगी का पूरा रुख बदल दिया। तब से मैं सोच रही हूँ कि तुम दोनों इतना कर रहे हो और मैं इतनी सी बात नहीं कर पाई। इतना तो कर रही हो। और क्या करना है। अगर मैं उस दिन सेट मंगलदास का दिया हुआ नमबर लिख सकती थी तो। अजो, छोड़ो ना इन पुरानी बातों को। नहीं बेटा, तुम्हारे आपको कहा करते थे कि जो आदमी अपनी गलतियों से नहीं सीखता, वो जिन्दगी में कुछ नहीं कर सकता। एक बार मैंने गलती की, फिर नहीं करूंगी। अजो, अब नहीं होना तुम्हारी मदद के लिए। तुम मेरी असली मदद तब करोगी, जब तुम मुझे पढ़ना लिखना सिखा दोगी। ठीक है तुम मेरी नई शिश्या, अतिले खामो। जी टीचर, आइविल यू, खामो। यह दस, यह दस, यह दस, और यह बड़ा वाला, पचास, पचास रुपया, यह आधा लेना है क्या आपको। आतिले, आतिले आपको फोन है। आप ज़रा देखो प्लीज। यह छोटा वाला कैसे दिया। दस रुपया। हेलो, हाँ, हाँ, बोलो, हाँ, आखो। अच्छा, भी पंद्रा, एक मिनिटा। हाँ, बोलो, मैं लिखती हूँ, हाँ, हाँ, चार, चार, आठ। आठ, दो, छे, ठीक है, हाँ, हाँ, मैं आवल्यू को बोल दूंगी, ठीक है, आच्छा। अजो, मैं बाहर जा रही हूँ, कोई काम है क्या। हाँ, आखो का फोन था, उसने ये नंबर दिया है, उसने कहा है कि हमको सूपर मार्केट में एक दुकान मिल रही है, बी पंद्रा। हाँ, बी पंद्रा। जाके देखने न, अच्छी लगे तो आखो को इस नंबर पर फोन कर देना। अरे, ये तो मेरी शिश्या अतिलो खामो के लिखावट है। जी, टीचर। ये कहानी अतिले खामो और उसके परिवार की है, जिसने अपनी पूरी संपती नागलान के सहुकारों को खोड़ी थी। पिछले दस साल में उन्होंने साथ लाक रुपए वापस किये हैं, और अब वो चपा-चपा अपनी संपती वापस जीत रहे हैं। कि लापस झाऊे हैं, तहाँ प्यात सब्सके तक है।